आज मैं आपसे Cbse boards result 2023 के रिगार्डिंग एक बहुत बड़ी रिक्वेस्ट करने आया हूं इस वीडियो में। मैंने देखा है कि बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं, बहुत सारे ऐसे मीडिया हाउस है, बहुत सारे ऐसे ऐप्स हैं जो कि आपको कह रहे हैं कि आप अपना डिटेल्स वहां पर अपलोड करो। यानी कि मैंने ये बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स और बहुत सारी जगह देखा है जहां पर they are giving you a portal और they are giving you a कह सकते हैं पॉप आउट, जिसमें कि आपको अपना नेम, अपना रोल नंबर, अपना स्कूल कोड और ये सारी चीज़ें डालनी है जिसके through they can get your result. They are claiming that they will give your result. बहुत ही आसानी से आपको सबसे पहले आपका रिजल्ट दे देंगे और काफ़ी सारे बच्चे जो हैं वो अपनी इस इंफॉर्मेशन को, अपनी प्राइवेट इंफॉर्मेशन को हर जगह अपलोड कर रहे हैं। मैं आपसे बहुत ही ऑनेस्टली ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, please don't upload any of your information anywhere because this can be a scam too. मेरे को पता है कि आपका रिजल्ट जान के कोई आपके लिए कुछ भी नहीं कर लेगा या फिर कुछ भी नहीं उसको पता चल जाएगा, but a minor and small details can also be used in a very negative way. देखो यार, तुम लोगों को लगता होगा that your data doesn't matter, तुम्हारा डेटा मैटर नहीं करता, ये तुम्हारे अंदर होगा, but reality is that your data matters a lot, even your data gets sell. ठीक है, वी मतलब कि मेरे को भी एज ए यूट्यूब क्रिएटर बहुत सारे लोगों से कॉन्टैक्ट आते हैं, मेल आते हैं, जिनमें वो कहते हैं कि जितने भी बच्चे का आपके पास डेटा है वो आप हमें दे दो, but we always keep your data private, क्योंकि अगर किसी बच्चे ने मेरे से आके कुछ लिया हो या फिर मेरे कोई फॉर्म को भरा हो तो मैं उनके डेटा को बहुत ही प्राइवेट और सेफ अपने पास रखता हूँ, क्योंकि वो मैं उनके लिए बस उनकी एक रिकॉर्ड के लिए यूज़ करता था। और वो डेटा काफ़ी सारे जो वेबसाइट्स है, काफ़ी सारे बहुत ही नोन वेबसाइट्स है जो कि आके हमसे खरीदने के बहुत सारे पैसे देते हैं, but we don't sell it. ठीक है, मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, please don't upload any of your information like your phone, your name, your, uh, phone email ID और other information like your CBSE result. क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं, जहां पर भी आपके पॉप आउट्स आ रहा है कि वो आपको CBSE result बता देंगे, वहां पर आप अपना सब कुछ अपलोड कर दो। They are basically asking for your phone number and email too, and after that they will send it to some of the institute और मैं कह सकता हूँ some of the colleges also, जिनसे कि आपको रिपीटेटिव कॉल आएंगे even if you don't want it. अगर आपको सामने से किसी काउंसलर को अप्रोच करना है तो आप जरूर करो, बट if you, मतलब मैं बताता हूँ यार, इतने ज़्यादा कॉल्स आएंगे, इतनी मिसयूज हो जाएगी आपके उस डेटा की कि आप समझ भी नहीं सकते, इसलिए एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी। ठीक है, मैं आपको बता देता हूं कि आप लोग का रिजल्ट जो है वो टेंथ मई को एक्सपेक्टेड है। But before moving ahead in the video, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप लोग ले सकते हैं अभी 20% off using the code PDNS10 on all your subscription, चाहे वो CLAT का हो या फिर अगर आप CBSE Subscription लेना चाह रहे हो। इसके अलावा मैं आपको बता देना चाहता हूं बहुत इंपॉर्टेंट कि if you are preparing for CLAT exam तो CLAT के प्रिंटेड मॉक टेस्ट आपको मिलने वाले हैं और ये जो होने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा डिटेल्ड होने वाले हो। साथ ही साथ आप लोगों के जो मॉक टेस्ट का कैलेंडर है आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, इसमें काफ़ी सारे फ्री MOCKS है जो कि Unacademy आपको प्रोवाइड करा रही है अगर आप CLAT और डिफरेंट LLB एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हो। साथ ही मैं आपको बता दूं कि आप लोगों के लिए LLB based the warrior batch already launch हो रखा है, जिसको कि आप एक्सेस कर सकते हो with the help of Unacademy subscription, जिस पे भी आपको 20% ऑफ मिल रहा है। और साथ ही मैं ये भी बता दूं कि जितने भी बच्चे SLAT 2023 दे रहे हैं, Unacademy has released The mock test series for SLAT, जो कि एक्चुअली में कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं कर रही है, इन जस्ट सिक्स सिक्सटी फाइव रुपीज। और अगर आप इसमें पीडीएन टेन कोड लगाते हो तो you will get extra discounts for sure. तो जाओ फटाफट और डिस्क्रिप्शन से जाके इन सारे ऑफर्स का फायदा उठा लो। फ्री मॉक टेस्ट आप सभी लोगों के लिए एक गिफ्ट फ्रॉम रितु भैया। और साथ ही मैं बता देता हूं कि अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है, तो कोई भी तुम्हारे दोस्त हो या तुम हो या किसी को भी किसी भी प्रकार का Subscription लेना है, पीडीएन टेन को कोड यूज करके आप लोग उस Subscription को ले सकते हो। ठीक है, चलो अब चलते हैं वीडियो में आगे। देखो यार, जाते जाते ये बता देता हूं कि आप अपना रिजल्ट कहां से एक्सेस कर सकते हो। It is very simple, C B S E result dot N I C dot in पे आपका रिजल्ट जो है वो ऑफिशियली CBSE के वेबसाइट पे अपलोड हो जाएगा, या फिर आप CBSE की गवर्नमेंटल वेबसाइट खोलोगे तो वहां पर आपको एक पोर्टल मिलता है रिजल्ट करके, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप C B S E result dot N I C dot in पे रीडायरेक्ट हो जाते हो। दूसरा तरीका है कि आप डिजी लॉकर पे अपना अकाउंट बना लो और डिजी लॉकर पे जैसे ही रिजल्ट आएगा आप वहां से मार्कशीट इंपोर्ट करोगे, जहां से इंपोर्ट डॉक्यूमेंट का फीचर आता है वहां से आप मार्कशीट इंपोर्ट करोगे, जैसे ही रिजल्ट आता है तो आपका मार्कशीट आपके डिजी लॉकर अकाउंट में आ जाएगा। इसके अलावा उड़ान और बहुत सारे ऐसे ऐप्स हैं जहां पर आपको ये मिल सकता है, but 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 if it is recognised by government then only trust it. जो भी ऐप्स ऐसे रहे जहां से आपको रिजल्ट मिल रहा है, if it is recognised by government और CBSE then only you should trust on them. अगर वो लोग गवर्नमेंट और CBSE से रिकॉग्नाइज्ड नहीं है, please don't fall for that scam. ठीक है, कहीं पर भी अगर आपका ईमेल आईडी या फिर कहीं पर भी आपका फोन नंबर पूछ रहा है, except your name, roll number and all these things, समझ जाओ वो स्कैम है, उससे बस बच के रहना। Save your data, save your privacy, और यही वार्निंग मैं तुम लोगों को देने के लिए आया था। ठीक है, मैं होप करता हूं कि तुम इस बात को बिल्कुल ध्यान से सुनोगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye bye, take care, peace, जय हिंद, वंदे मातरम।